नमस्कार, स्वागत है आपका ART INDIA NEWS में। मैं हूँ आपके साथ मुस्कान नागदा। सुनते हैं आज की खास खबरें।
प्रदेश में भ्रष्टाचार चरम पर, सीएम की कथनी और करनी में फर्क। कांग्रेसी नेता बेटमा नगर कांग्रेस अध्यक्ष राहुल खंडेलवाल ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की सख्त तेवर और एक्शन मूड वाली बात पर तंज कसते हुए पलटवार किया है कि प्रदेश में भ्रष्टाचार अपने चरम पर है। हर शासकीय योजनाओं में बीजेपी नेताओं और अधिकारियों द्वारा मिलकर भ्रष्टाचार किया जा रहा है। देपालपुर विधानसभा की बात करें तो यहां पर भी अधिकारियों और बीजेपी नेताओं ने देपालपुर विधानसभा को भ्रष्टाचार का गढ़ बना रखा है। क्षेत्र की जनता शिक्षा, स्वास्थ्य और सड़क को लेकर परेशान होती रहती है। बेटमा की मुख्य सड़क सालों से खुदी है, जिस पर कोई ध्यान देने वाला नहीं है। सत्तर लाख रुपए में बनी बेटमा सागौर कुट्टी रोड चार माह में पहली भारी बारिश में ही उखड़ गई है। देपालपुर जनपद पंचायत की कई पंचायतों में लाखों रुपए का भ्रष्टाचार हुआ है। ग्रामीण जन शिकायत करते रहते हैं, पर जनपद सीईओ उन्हें दबाने का कार्य करते हैं। ग्राम पंचायत दौलताबाद के ग्रामीण जनों ने भ्रष्टाचार की शिकायत की, पर जांच के नाम पर कुछ नहीं किया जाता, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के नेता और अधिकारियों की साठगांठ से हुए भ्रष्टाचार की जांच कौन करे और सजा किसे दे। बेटमा, देपालपुर, गौतमपुरा पुलिस थानों में कई पुलिसकर्मी हैं, जिनके कई बार ट्रांसफर होने के बावजूद भी आज तक उन्हें रवानगी नहीं दी गई, जो बीजेपी नेताओं की मेहरबानियां से वर्षों से इन्हीं स्थानों पर जमा है। क्षेत्र में जुआ, सट्टा, अवैध शराब माफियाओं के साथ साठगांठ कर अनैतिक कार्य कर रहे हैं। बेटमा थाना क्षेत्र में जंगल राज चल रहा है। क्षेत्र में आए दिन चोरी होती रहती है, पर पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठी रहती है। नगर कांग्रेस ने कई बार ज्ञापन दिया, पर आज तक किसी भी चोरी का पुलिस द्वारा खुलासा नहीं किया गया। पुलिस और चोरों के बीच जैसे एक साठगांठ हो, चोर चोरी करके भाग जाते हैं। पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठे रहती है। अगर शिवराज सिंह चौहान सख्त मूड में हैं, जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं, तो आज तक इन लोगों पर कार्यवाही क्यों नहीं हुई? इसलिए मुख्यमंत्री की कथनी और करनी में फर्क है।
सीएम साहब के, मुख्यमंत्री जी के बयान दिनों दिन आ रहे हैं भ्रष्टाचार को लेके, सड़क को लेकर, जीरो टॉलरेंस को लेकर। भ्रष्टाचार नहीं हो रहे हैं, इसकी आप जांच कर ले। सिर्फ हवा में बात करके कोई काम नहीं चलता। हमारे बेट देपाल विधानसभा की हालत देख लीजिए। बेटमा से सागौर कुट्टी का रोड सत्तर लाख रुपए का जो जो एक बारिश नहीं झेल पाया। बेटमा नगर का रोड, इसका भी कोई माए बाप नहीं, सिर्फ सीएम साहब घोषणा पे घोषणा करे जा रहे हैं। भ्रष्टाचार देपालपुर जनपद पंचायत से लेकर जिला पंचायत तक भ्रष्टाचार हो रहा है। बेटमा नगर पंचायत पिछले परिषद का भ्रष्टाचार देख लीजिए। जो जी, जीरो टॉलरेंस की बात कर रहे हैं सीएम साहब, वो किस आधार पर कर रहे हैं?
सीएम साहब के खुद के बयान है कि मैं हर जगह में एक्शन नहीं ले सकता। उस विभाग के अधिकारी भी जाँच करें और नीचे के कर्मचारियों पर एक्शन लेने की कृपा एक्शन ले। इसके बाद चोरी को लेकर हमारे विधायक जी ने, विशाल पटेल जी ने आईजी से लेकर डीआईजी साहब तक ज्ञापन दिए, उसका भी आज तक कोई असर नहीं हुआ। जो बहुत सालों से अधिकारी देपालपुर तहसील में अपने जगह बैठे हुए हैं, उनको कहीं ना कहीं लगाव बीजेपी के नेताओं से होने के बावजूद उनका ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है। ये एक भ्रष्टाचार की श्रेणी में आता है।